तो हेलो दोस्तो वेलकम टू एनादर एपिसोड अप गेमिंग गुरुजी तो भाई लोग मेरे पिछले वीडियो में सारे कमेंट कर रहे हो कि आप लोगों को ये वैपर मास्टर एचिवमेंट सारे किल करने के वाद भी नहीं मिल रहा है तो भाई लोग इसका क्या-क्या रि अचिवमेंट मिल सकता है तो भाई लोग ये ध्यान में रखे कि अगर आप स्क्वाड में प्लाटिनम टैर में है तो आप स्क्वाड में करने से आपको ये अचिवमेंट मिलेगा अगर अगर आप सोलो में प्लाटिनम पे है तो सोलो में ही करिएगा और अगर एस्या में है में तो works और कोई भी चेंज करने से यह नहीं मिल लेता है तो अगर सोलो में प्लाटिनूम या तो सोलो में कीजिए डूऻो में हैं तो दूस्ग Вс давайте Tray और स्कॉड में हैं तो बाड में कीजिए तो भाई लोग और एक इंपोटांट बात मैं आपको बता देता हूं मैंने बहुत सारा ट्राय किया वेपन मास्टर कंप्लीट करने के लिए लेकिन मेरा एक गलती हो रहा था कि मैं एक से नौक कर रहा था और एक से किल कर रहा था तो मैंने जो देख जानते होई होंगे आप लोग की सौटगॉन और ग्रिनेट से बहुत ही थोड़ा मुस्किल होता है तो मैं एमफोर से नौक करके ग्रिनेट से किल कर रहा था तो भाई लोग यह करने से आपका कोई फायदा नहीं होगा मैंने बहुत सारा एटेम्ट किया था ऐसे ही करके तो मैं किल अगर आपने यार से नौक किया तो आपका किल यार में ही जाएगा तो भाई लोग सिर्फ यार में नौक करना और किसी से भी अगर आपने ग्रिनेट से किल कर दिया यार से नौक करके तो आपका किल यार का जाएगा ग्रिनेट का नहीं जाएगा तो भाई लोग यही ए एक बहुत इंपोर्टान बात है और एक बात कि आप जानते हैं यह होंगे ब्याइस स्नाइपर के अंदर जाता है SMG के अंदर नहीं तो आपर की तरह आप इससे यूज कर सकते हैं तो भाई लोग यह देख सकते हैं ध्यान में कुछ रखिए कुछ पॉइंट्स और आप कस्टम रूम्स में यह नहीं कर सकते और और एक इजी तरीका वपर मास्टर करने का यह है कि आप जो आपका एक साथी होगा तो उसके साथ आप खेलिए जो की नया नया बिल्कुल एक नया अकाउंट होगा तो बिल्कुल सारे ही बौट्स आएंगे और आपका एचिमेंट आराम से हो जाएगा तो भाई लोग यह सब ध्यान में रखे रखके यह वापन मास्टर कंप्लीट कीजिएगा और बेस्ट आप लोग दोस्तों करना जरूर और आज के लिए इतना ही दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में बाबाय ओ वे पुरा हो या अच्छा हो मुझे अच्छा ही लगता है क्योंकि कोई तो कॉमेंट कर रहा है तो भाई लोग आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में बाब बाई और सब्सक्राइब करके जाना भाई